जय हिंद, नमस्कार सभी मेरे प्यारे साथियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। haryana police new update, जो haryana police की 2024 के अंदर भर्ती होने वाली है, इससे संबंधित बहुत ही अच्छी अपडेट लेकर आया हूं। छोटा सा वीडियो है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों के पास भी शेयर कर देना। तो साथियों, जो इसका नोटिफिकेशन डेट है वो कब तक आने की संभावना है और टोटल वैकेंसी मेल और फीमेल की टोटल वैकेंसी कितनी है और जो एज लिमिट है इसके अंदर क्या रहेगी, तो इसकी सटीक और संपूर्ण जानकारी आपको इस छोटे से वीडियो में मैं देने वाला हूं। तो सभी साथी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो साथियों देखते हैं क्या है पूरी खबर, तो बढ़ते आगे की तरफ। 6000 पदों पर haryana police constable को मिली मंजूरी। तो जो टोटल 6000 पद है 2024 के अंदर haryana police की जो भर्ती होगी ये 6000 पदों पर होगी, तो इसकी मंजूरी कैबिनेट की तरफ से मिल चुकी है। तो हरियाणा में 6000 पुलिस कांस्टेबल भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। हरियाणा कैबिनेट ने पुलिस भर्ती के संशोधित नियमों की मंजूरी दे दी है। जो हरियाणा कैबिनेट है इसने सभी जो संशोधित नियम थे इनकी मंजूरी दे दी है। इसमें सबसे अहम बात यह है कि यह मंजूरी कैबिनेट मीटिंग के दौरान दी गई। जो अभी हरियाणा की जो कैबिनेट मीटिंग हुई थी तो उसके अंदर इस भर्ती की मंजूरी दे दी गई है। हरियाणा में पुलिस भर्ती के नियम लंबे समय से अटके हुए थे। सूबे में पुलिस विभाग में 5000 पुरुष और 1000 महिला कांस्टेबलों की भर्ती की जानी है। तो टोटल पोस्ट है 6000, उसमें से 5000 मेल कैंडिडेट की पोस्ट है और 1000 फीमेल कैंडिडेट की पोस्ट रहने वाली है। तो टोटल 6000 पोस्ट है, इनकी मंजूरी मिल चुकी है। संशोधित नियम गृह विभाग द्वारा तैयार किए गए हैं, जिनको अब मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने मंजूरी दे दी है। तो जो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी, उन्होंने इस भर्ती को मंजूरी दे दी है। इसके बाद इस फैसले को इमरजेंसी की श्रेणी में रखते हुए सीएमओ द्वारा मंत्रियों के नाम सर्कुलर जारी किया गया है। जो सीएमओ है उसके द्वारा मंत्रियों के नाम सर्कुलर जारी कर दिया गया है, जिसमें पुलिस भर्ती के नए नियमों का उल्लेख करते हुए मुख्यमंत्री मनोहर लाल की स्वीकृति के बारे में बताया गया है। गृह विभाग जल्द ही जारी करेगा नोटिफिकेशन। अब गृह विभाग बहुत जल्द संशोधित नियमों का नोटिफिकेशन जारी करेगा। तो साथियों, जो गृह विभाग है वो जल्दी ही अभी जो संशोधित नियम है इनका नोटिफिकेशन जारी करने वाला है। तो haryana police में यह भर्ती करीब तीन साल से अटकी हुई है। पुलिस भर्ती नियमों की मंजूरी मिलने के साथ ही अभ्यर्थियों द्वारा आयु सीमा में छूट दिए जाने की मांग भी उठ गई है। तो साथियों, इसमें मांग उठी थी जो अभी तीन साल तक ये भर्ती नहीं हुई थी कि किसके कारण, कोरोना के कारण, तो उसमें इसमें तीन साल की छूट दी गई है। तो इसमें जो एज लिमिट है वो 18 से 28 साल तक रहने वाली है। तो 28 साल तक इसमें एज लिमिट की गई है, तीन साल इसमें छूट दी गई है एज की।
तर्क दिया जा रहा है कि बहुत से ऐसे आवेदक हैं जिनके द्वारा करीब तीन साल पहले टेस्ट पास किया गया था। कैबिनेट से संशोधित कराए गए नियमों में भी खामियां होने के कारण इन नियमों को बदला गया है। नए नियमों के अनुसार आवेदन मांगने के बाद कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी के लिए सीटी पास आवेदकों में से 10 गुणा को फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाएगा। तो कितने बंदों को बुलाएगा? 10 गुणा बंदों को इसमें फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए बुलाएगा। सीटी पास अभ्यर्थियों से मांगे जाएंगे आवेदन नोटिफिकेशन के आधार पर पुलिस महानिदेशक द्वारा हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को भर्ती का प्रस्ताव भेजा जाएगा। तो हरियाणा चयन आयोग है जो वो किसको प्रस्ताव भेजेगा? पुलिस महानिदेशक के पास। तो उसके बाद इनको बुलाया जाएगा। इसके बाद आयोग द्वारा ग्रुप सी के में सीटी पास अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे जाएंगे। नए नियमों के अनुसार अब फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। तो सबसे पहले क्या होगा इस भर्ती में? तो सबसे पहले होगा फिजिकल। अब के बाद टेस्ट नहीं होगा, सबसे पहले होगा फिजिकल आपका इसके अंदर। इसके लिए आवेदकों को कर्मचारी चयन आयोग द्वारा शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। जो चयन आयोग है वो शॉर्ट लिस्ट कर देगा कितने? दस गुना बंदों को, तो उन्हीं को इसके लिए बुलाया जाएगा। पीएमटी पास करने वालों के लिए फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। तो जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है उसको पास करने वाले हैं जो, उनके लिए फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। इसके बाद दस्तावेजों की जांच होगी, तभी जाकर कहीं पुलिस भर्ती प्रक्रिया सिरे चढ़ेगी। तो साथियों ये था नोटिफिकेशन जो अभी दो तीन दिन पहले नोटिफिकेशन आया है। तो साथियों आपको इसमें मैं बता देता हूं, तो जो एज लिमिट वो कितनी रहेगी, 18 से 28 वर्ष तक इसमें एज लिमिट रहेगी। और जो कि नोटिफिकेशन जो इसका वो फरवरी के फर्स्ट वीक में, यानी कि ये लगा लीजिए कि फरवरी में 10 तारीख से पहले 10 फरवरी तक इसका नोटिफिकेशन आने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि 16 फरवरी से आचार संहिता लागू होने वाली है। कब से? 16 फरवरी से आचार संहिता लागू होगी। तो आचार संहिता से पहले इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो आप अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। जल्दी हम haryana police की जो ये भर्ती है तो इसकी तैयारी हम अपने चैनल पर शुरू करने वाले हैं। तो सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक कर देना और शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं फिर जल्दी आपको फिर किसी नए अपडेट के साथ। तो तब तक सभी का धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। तो जय हिंद, जय भारत।